समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के साथ साथ आजमगढ़ और रामपुर लोकसभा उपचुनाव में हार का सामना किया समाजवादी पार्टी ने और इस हार के बाद akhilesh yadav काफी ज्यादा अकेले पड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं कि उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के बाद अपने चाचा शिवपाल सिंह यादव के साथ अपने झगड़े को लेकर, नाराजगी को लेकर वह काफी ज्यादा विवादों का सामना करते हुए नजर आए। जी हां, शिवपाल सिंह यादव जिन्होंने अपनी नाराजगी को कई बार जाहिर किया कि कई बैठकें की गई, उन बैठकों में उन्हें आमंत्रित तक नहीं किया गया। akhilesh yadav के बर्ताव से काफी ज्यादा नाराज नजर आए शिवपाल सिंह यादव और वो तमाम तस्वीरें भी देखने को मिली जिसमें akhilesh yadav उन्हें इग्नोर करते हुए भी दिखाई दिए हैं। वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो इस हार के बाद सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर भी अपनी नाराजगी को लगातार जाहिर कर रहे हैं। op rajbhar ने अब तक ऐसे कई बयान दिए हैं और उनके बयानों के बाद अब कयास लगाना शुरू हो चुका है कि वह एक बार फिर से बीजेपी के साथ जुड़ सकते हैं या फिर congress की तरफ भी रुख कर सकते हैं। op rajbhar ने सभी पार्टियों को लेकर हाल ही में एक बयान दिया था। जैसा कि हमने आपको बताया बीती पिछली रिपोर्ट में कि op rajbhar ने जो बयान दिया, उन्होंने कहा था कि congress की तरफ से उन्हें प्रस्ताव आते रहते हैं। वहीं दूसरी रिपोर्ट में हमने आपको बताया कि बीजेपी में भी उनका स्वागत हो सकता है, क्योंकि बीजेपी के कई नेता हैं जो op rajbhar को एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के लिए बुला रहे हैं। वहीं इसी बीच op rajbhar ने शिवपाल सिंह यादव के समर्थन में भी हाल ही में एक बयान दिया, जिससे अब कयास शुरू हो चुके हैं क्या वाकई में वह शिवपाल सिंह यादव की पार्टी के साथ गठबंधन कर सकते हैं। जरा देखिए ये रिपोर्ट।
पूरे ही देश भर में राष्ट्रपति चुनाव को लेकर इस वक्त सियासत गरमाई हुई है। जहां एक तरफ एनडीए की तरफ से द्रौपदी मुर्मू उम्मीदवार बनाई गई हैं, वहीं दूसरी ही तरफ यूपीए की तरफ से मैदान में उतारे गए हैं यशवंत सिन्हा। 18 जुलाई के दिन राष्ट्रपति चुनाव होने वाले हैं और इन चुनाव से पहले पार्टियों में मनमुटाव भी देखने को मिल रहा है, गठबंधन दांव पर लगे हैं। गौर करें उत्तर प्रदेश की राजनीति की तरफ। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव, आजमगढ़ और रामपुर लोकसभा उपचुनाव में जीत हासिल करने के बाद बीजेपी कई अहम फैसले तो ले ही रही है, लेकिन समाजवादी पार्टी की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही हैं। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जहां एक तरफ चाचा शिवपाल सिंह यादव से दूरियां बढ़ाते हुए दिखाई दिए। शिवपाल सिंह यादव लगातार अपनी नाराजगी को जाहिर कर रहे हैं और अपनी पार्टी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के लिए काफी अहम फैसले भी ले रहे हैं। वहीं दूसरी ही तरफ सपा विधायक शिवपाल सिंह यादव के साथ नजदीकी बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं राष्ट्रीय अध्यक्ष सुभाषपा के अध्यक्ष op rajbhar. op rajbhar ने हाल ही में akhilesh yadav की पार्टी के साथ गठबंधन को लेकर अपनी बात रखी, अपनी नाराजगी को जाहिर किया। उन्होंने हाल ही में बताया कि राष्ट्रपति चुनाव के उम्मीदवारी के उन्होंने हाल ही में अपनी नाराजगी को जाहिर किया जब akhilesh yadav ने यशवंत सिन्हा के साथ बैठक की, लेकिन उस बैठक में op rajbhar को आमंत्रित तक नहीं किया गया, जिसका प्रभाव देखने को मिला गठबंधन पर। op rajbhar ने कहा कि अगर akhilesh yadav खुद गठबंधन तोड़ें और कहें कि हम आपके साथ नहीं रहेंगे तो फिर नया गठबंधन बनाया जाएगा। गठबंधन के लिए यहाँ पर तमाम दल हैं और उनकी इस बात से जाहिर हुआ है कि अब उनका स्वागत प्रसपा में भी हो सकता है। दरअसल शिवपाल सिंह यादव को लेकर op rajbhar ने खुद कहा कि शिवपाल सिंह यादव की पार्टी है, वहां पर जोर लगाएंगे। इतना ही नहीं, आपको बता दें congress और बीजेपी में जाने की अटकलें भी तेज हैं कि बीजेपी के नेता जिस तरीके से op rajbhar को वापस बुलाना चाहते हैं, जिससे कयास लगाना शुरू हो गया है कि बीजेपी की तरफ एक बार फिर से वह रुख कर सकते हैं। वहीं मायावती की पार्टी bsp को लेकर उन्होंने कहा कि मायावती की पार्टी है, वहां पर जोर लगाएंगे और congress पार्टी congress संग गठबंधन का प्रस्ताव तो आता ही रहता है। इस तरीके से op rajbhar ने बात कही। लेकिन यहां पर गौर करने वाली बात तो शिवपाल सिंह यादव की पार्टी की तरफ भी है। उन्होंने कहा कि शिवपाल सिंह यादव की पार्टी है, वहां पर भी जोर लगा सकते हैं। इस तरीके से अब op rajbhar यहां पर नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा क्या वाकई में शिवपाल सिंह यादव op rajbhar के पार्टी के साथ गठबंधन करेंगे, ये वक्त के साथ ही पता चलेगा।
आप सभी ने देखा जाना कि op rajbhar के ये बयान इस वक्त काफी ज्यादा सुर्खियों में बने हुए हैं। मालूम हो कि समाजवादी पार्टी यानी कि akhilesh yadav ने यहां पर जितनी भी पार्टियों के साथ गठबंधन किया वो गठबंधन टूटते हुए नजर आए हैं और अब ये गठबंधन भी दांव पर लग चुका है। op rajbhar ने राष्ट्रपति चुनाव को लेकर ऐलान कर दिया है कि वह द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देंगे। एनडीए की उम्मीदवार हैं द्रौपदी मुर्मू, वहीं यूपीए की तरफ से उम्मीदवार हैं यशवंत सिन्हा। यशवंत सिन्हा को समर्थन दे रहे हैं इस वक्त akhilesh yadav. आगे की रणनीति में पता चलेगा कि आखिरकार सपा और सुभाषपा का ये गठबंधन कितने वक्त तक चलता है। इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next9news।